सो वेल और यार अब आपके पास में उतना सफिशिएंट टाइम नहीं बचा है। आप लोगों के जो बोर्ड एग्जाम्स हैं MP Board के आने ही वाले हैं फरवरी मंथ में, और आपको दिसंबर में फाइनल डेट शीट भी मिल जाएगी, राइट। अब मैं देखता हूं कि मैंने जब से ये सीरीज स्टार्ट की है बोर्ड एग्जाम्स 2024 को लेकर, बहुत सारे बच्चे बहुत सारी चीजों को लेकर कमेंट करते हैं जिसका मैं वीडियो बनाता हूं। आज जो हमारा टॉपिक है ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों के लिए कि हमें खास करके MP Board की कॉपी कैसी लिखनी चाहिए, क्या गलती हम लोग करते हैं जिनकी वजह से एग्जामिनर हमारे मार्क्स वगैरह काट लेते हैं। क्योंकि आप अगर भाई बोर्ड एग्जाम्स 2024 की कॉपी चेकिंग की वीडियोस देखोगे तो देखो वो जो वो आपको वीडियोस बना के बताते हैं वो अपने अपने स्टेट के मुताबिक बताते हैं। हर एक स्टेट का अपना अपना कॉपी चेकिंग का अलग अलग रूल होता है, थोड़ा डिफरेंट होता है। आज हम MP Board के बारे में बात करेंगे, कैसे आपको कॉपी लिखना चाहिए, किस वजह से आपके मार्क्स कटते हैं, क्या चीजें हो सकती हैं। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, एंड अगर चैनल पे नए हो ऑल्सो भाई Subscribe कर लीजिएगा MP Board से जुड़ी हर एक खबर पाने के लिए। साथ में Telegram Group का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में है, आप हमें Telegram Group में भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, मैं सबसे पहले बता दूं कि अगर बहुत सारे बच्चे जो मेरे को प्रीवियस ईयर से जानते होंगे तो हम लोगों ने जब आपके प्रीवियस ईयर्स में रिजल्ट वगैरह आ रहे थे, रिजल्ट के पहले मैंने आपको एक मैम से इंट्रोड्यूस करवाया था। रिजल्ट के दिन भी आपके मैम एक मैम से इंट्रोड्यूस करवाया था जहां पे हम लोगों ने बात की थी, जिन मैम ने आपकी जो है कॉपी वगैरह चेक की थी। तो उनके मुताबिक उनका क्या कहना है, वो किस टाइप की स्ट्रेटेजी से कॉपी चेक करती है और बोर्ड क्या कहता है, आज उस चीज को हम लोग थोड़ा डिस्कस करते हैं, राइट। ठीक है, सबसे पहले तो मैं तुम्हें बता दूं कि देखो मोस्ट ऑफ द जो बच्चे होते हैं वो कुछ गलती करते हैं, उन गलतियों की वजह से उनका मार्क्स बिगड़ता है, राइट। नंबर वन, आपको पता होगा कि कभी भी कोई भी चीज, आप चाहे बोर्ड एग्जाम्स ले लो चाहे रियल लाइफ ले लो, कहते हैं first impression is the last impression, right. लेकिन बच्चे इस चीज को नहीं समझते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, जैसे ही स्टार्टिंग वो अपने उनको एक आंसर सीट दी गई, उस आंसर सीट में भाई पहले ही पेज से कचरा करना शुरू कर देते हैं। कचरा करने का मतलब रोल गल, रोल नंबर लिखते वक्त गलत गलत तरीके से लिखेंगे, कट पिट कट पिट करेंगे। ठीक है, रोल नंबर वाले में तो आपकी चिट्ठी चिपक जाती है, वो एग्जामिनर के तक नहीं जाता है, लेकिन ये आपको बोर्ड एग्जाम्स में लास्ट में दिक्कत दे सकता है, जब आपके अगर भाई डिडक्ट नहीं हो पा रहा है या फिर आपका रोल नंबर सही नहीं है, आपने नाम सही नहीं लिखा है, तो उस टाइम पे आपका रिजल्ट पेंडिंग में डाल दिया जाता है। तो ये आंसर सीट लिखते समय कभी भी गलती मत करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए होता है। सेकंड चीज की हम बात करें वो है आपके स्टूडेंट के लिए। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि जल्दबाजी के चक्कर में पेशेंस खो देते हैं। पेशेंस खोने के चक्कर में क्या करते हैं कि वो सोचते हैं कि ये क्वेश्चंस मैं पहले कर लूं, कि ये क्वेश्चंस मैं पहले कर लूं, कि ये क्वेश्चंस मुझे पहले आ रहा है तो क्यों ना मैं पहले पेज से पहला यही उतारना शुरू कर देता हूं। और उन चक्करों में क्या होता है कि हड़बड़ी के चक्कर में जब आप बोर्ड एग्जाम्स देते हो, आपके ऑलरेडी आपके ऊपर बहुत प्रेशर रहता है, तो आप लोग क्या करते हो भाई, बहुत सारी गलतियां काटा पीटी काटा पीटी करना शुरू कर देते हो, वहां से शुरू से ही कुछ नहीं लिखोगे, कहीं का कहीं कहीं का कहीं लिखना शुरू करते हो। और जैसे ही एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करने के लिए आता है, भाई साहब समझ जाता है कि विद्यार्थी कमजोर है या फिर उसका जो इंप्रेशन है आपकी कॉपी का वो उनकी नजरों में फर्स्ट तरीके से पहली बार में ही गलत जाता है। और सेकंड चीज ये, कई बच्चे भाई क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 16 सो अगर बन रहा है उसको उठा के पहले ही डाल दिए, ठीक है। उस कंडीशन में क्या होता है कि यहाँ पे आपके मार्क्स कटते हैं, क्योंकि भाई एक जो इंसान ही आपकी कॉपी चेक करता है, कोई कंप्यूटर आपकी कॉपी चेक नहीं करता है कि वो सब चीजें करे। अब दिन में जो आपके टीचर्स होते हैं उनको बहुत सारी कॉपियां चेक करनी पड़ती है, लगभग 40 से 50 कॉपियां उन्हें दिन भर में चेक करनी पड़ती हैं। ऑलरेडी बंदा फ्रस्ट्रेट है, फ्रस्ट्रेट होने के बाद में अगर वो आपका कचरा देखेगा तो कहीं ना कहीं आपके इसमें भाई आधे आधे मार्क्स, एक एक मार्क्स में काफी ज्यादा आपको इसमें से इफेक्ट पड़ता है। तो कोशिश ये करो कि फर्स्ट पेज से ही आप लोग, आपको अगर क्वेश्चन नंबर पहला से ही बन रहा है, क्वेश्चन नंबर पहला के पांचों क्वेश्चन आ रहे हैं तो पहले उनको करो, सेकेंड नंबर के आ रहे हैं तो उनको करो। तो भाई जो क्वेश्चंस आपके अगर आप नंबर बाय लिखोगे उसमें क्या होगा कि जो एग्जामिनर आपका कॉपी चेक करने वाला है उसके पास में एक आपकी आंसर की होती है, उस आंसर की से पलटा के उसको आंसर चेक करने की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी, उसको नंबर बाय नंबर क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे। तो वो आपकी कॉपी चेक करने में उसे ज्यादा टाइम लगेगा, तो एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपका जाता है उसके तरफ, तो आपको यहाँ पे नंबर बढ़ते हैं। और इन कंडीशंस में अगर आप थोड़े बहुत फेल होने के लिए भी अगर कंडीशंस में रहो तो वहां पे वो एग्जामिनर अपने तरफ से भाई देता है, खुश होकर कोई भी तुम्हें कुछ भी चीजें देता है ना तो वैसे ही देता है। तो कोशिश यही चीजें करना चाहिए। सेकेंड गलती, थर्ड गलती सॉरी, बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं कि जो क्वेश्चंस आ रहा नहीं है उन्हें छोड़ देते हैं। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अटेम्प्ट आपको हर एक क्वेश्चंस का करना चाहिए, लेकिन मैं कंडीशन बताता हूं किस टाइप से आपको अटेम्प्ट करने की कोशिश करनी चाहिए। देखो अब एक जो क्वेश्चन है आपका, एक क्वेश्चन सबको सबसे पहले तो आपको जितना आ रहा है नंबर बाय नंबर पूरे लिख दीजिए। अब उन क्वेश्चंस पे आपको फोकस कब करना है, लास्ट में फोकस करना है, जब आपके पास में सफिशिएंट टाइम बच जाए तो उनको फोकस करके उन पे कॉन्सेंट्रेट करना है। काफी स्टूडेंट क्या होते हैं कि नंबर नंबर बाई करने के चक्कर में क्या होते हैं, कोई क्वेश्चन सुने नहीं आ रहा है, अटक वहां पे गए तो फिर वो वहां पे ही थिंकिंग करना शुरू कर देते हैं, सोचना शुरू कर देते हैं, और उससे क्या होता है कि आपको एक थोड़ा सा डिमोटिवेशन फील होता है, खुद से आप डिमोटिवेट होते हो, और आपको अगर जो क्वेश्चन आ भी रहा है तो वहां कहीं ना कहीं आप लोग नहीं कर पाते हो, और उस वजह से क्या होता है कि आपको जो आ रहा है वो भी आप छोड़ देते हो। उस चक्कर में क्या करना है कि अगर जो क्वेश्चंस आपको आ रहा है वो उसको तो आप नंबर बाय नंबर लिखते चलिए, और जो अब बच गए अब लास्ट में आपको कचरा करना शुरू करना है कि आपको अब मन से जो भी आपको आ रहा है तो अटेम्प्ट जरूर करना है। अटेम्प्ट करने के नंबर पे, अटेम्प्ट करने के लिए आप क्या कर सकते हो, जिस चैप्टर से वो क्वेश्चंस पूछा गया है, जिस चीज से वो आया गया है, जिस आपको लग रहा है कि इस चैप्टर से पूछा गया है, उस चैप्टर का आपको कुछ भी याद है, उससे रिलेटेड कुछ भी याद है, तो थोड़ा आप बना बना के भी लिख दोगे तो भाई आपको स्टेप मार्किंग या फिर बहुत सारी चीजों में ग्रेस मार्किंग के माध्यम से जब आप फेल होने वाले होते हो तो पास करने के लिए वो वहां से चेक करके आपको मार्क्स दे दिए जाते हैं। तो आपको पूरे के पूरे क्वेश्चंस अटेम्प्ट भी यहाँ पे करने हैं।
Third fourth point related questions लिखना है आपको, ठीक है, रिलेटेड ही आपको लिखना है भाई। अब यहाँ पे पूछा गया कि गाय हमारी माता है, ठीक है, उसके बाद में आपको क्वेश्चंस और कुछ हैं, आपने लिखा कुछ और है, मतलब एग्जाम्पल मैं देना नहीं चाहता, एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, लेकिन आपको क्वेश्चन से रिलेटेड आंसर लिखना है तो आपको उसके मार्क्स मिलते हैं। पता चला भाई साहब तुम्हें पूछा गया राजा की, तुम बता रहे हो भिखारी की, तो ऐसा नहीं होता है। क्वेश्चन से रिलेटेड, चैप्टर से रिलेटेड या फिर कुछ भी आपको हो तो, तो उसका मिलता जुलता आपको लिखना है, तो यहाँ पे आपके मार्क्स बढ़ते हैं। और मैं लास्ट में आपको टिप यही देना चाहूँगा कि जितना हो सकता है मेंटली प्रेशर लेके नहीं करना है आपको एग्जाम, क्योंकि मेंटली प्रेशर जो आप लेते हो ना उसका इफेक्ट एक्चुअली में आपको दिखता है लास्ट में जब आपका कॉपी पूरे फाइनल तरीके से चेक हो जाती है तब। ये तो मैंने कुछ आपको मोटा मोटा चीज़ें बताई, डीप में बहुत सारी सीरीज इससे रिलेटेड आने वाली है और ये चीज़ें आपको आपके बोर्ड एग्जाम्स के पहले ही मैं पूरी बता दूंगा। भाई सब्सक्राइब करके जरूर रख लेना, एंड अगर चैनल पे नहीं हो ऑल्सो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दो बार बोल दिया। और Telegram Group का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, आप हमें Telegram Group में भी ज्वाइन कर सकते हैं।